हाल की समय में मानव जाती ने जिन दैवी आपदाओं को जेला है उसमें भूकम प्रमुख है जो मिंडो में ही इतनी बड़ी तबाही लेकर आता है कि एक पल में सब खत्म हो जाए इसलिए दुनिया में ऐसे घर बनाने की कवायत शुड़ू हो गई है जो सुन्दर और आकर्शक तो हो ही लेकिन बड़े भूकम को सहने की एक शमता भी रखते हों ऐसी ही एक पहल सरोवर नगरी ननिताल में की गई है अगर आपका मौसम ऐसा है कि बाहर बहुत जादी गर्मी होती है तो जब आप ऐसे घर बनाएंगे मिट्टी के घर बनाएंगे तो अंदर आपका घर ठंडा रहेगा तो आपको एसी की जरूरत नहीं पड़ेगी जो परियावन उनको नुकसान पहुंचाती है अब आप ये सोचों कि 100 साल नया एक मटीरियल ने ऐसे हम सब के दिमाग को खतम कर दिया है कि आज की डेट में हमें ये लगता है कि अच्छा जी सिमेंट के बिना मकान केसे बनेगा ये सोचने वाली बात है सिर्फ 100 साल पुराना एक मटीरियल ने 9000 साल पुरानी तकनीक को मिटा के रख दिया है हमारे दिमाग में शगुन ने इन घरों को नैचरल हाउस नाम दिया है अब वो ननिताल के महरोडा गाउ में अर्थ बैक, कॉब, एडोबी, टिमबर फ्रेम, लिविंग रूम तकनीक से विबिन प्रकार के घर बना रही है मिटी से बने इन घरों को बनाना भी काफी किपायती है अगर आपका मौसम ऐसा है कि बाहर बहुत जादी ठंड होती है तो इन घरों में आपको अंदर ठंड नहीं लगेगी, आपको इतने सारे हीटर की जरूरत नहीं पड़ेगी यही कारण है कि देश भर के साथ आप विदेशों में भी इन घरों को बनाने की डिमान बढ़ रही है अब इन घरों को बनाने की विधी सीखने के लिए करीब 12 देशों के लोग भी महरोडा पहुचने लगे हैं देश विदेश से हर कोने से आप जो भी देश बोले चाहे आप अमरीका बोलिए चाहे आप लंडन बोलिए चाहे आप मिडल लीस्टर्न कंट्रीज की बात कीजिए चाहे आप साउथ अमेरिकन कंट्रीज की बात कीजिए औस्ट्रेलियन कंट्रीज की बात कीजिए जितने भी ये continent से और countries हैं, हर जगे से लोग यहाँ पे आते आ रहे हैं पिछले 4-5 सालों से सिर्फ ये सीखने के लिए, ये मकान बनाने के तकनीक और प्रकृती के साथ कैसे sustainably हम रह सकते हैं, ये सब कुछ सीखने के हर जगे से लोग आते हैं. इतना ही नहीं, अब भारत के कई जाने माने Architecture Institute के छात्र और प्रोफेसर भी शगुन से इस कला को सीखने के लिए उनके पास आ रहे हैं. ये मिट्टी के घर ऐसे भी बन सकते हैं, मतलब सस्टेनेबल बोल के सिमेंट बनाने का मतलब नहीं है, तो मतीरियल को भी कुछ एक्सपेरिमेंट करो ना, उसको क्यू बूल रहे हो? फिर मैंने यहां पे फिर उसके बात से जिंदगी बदली है. अब बगड के पास कुछ जो वॉलिंटियर्स हैं, उन्होंने बहुत अच्छी पहल किये, उसमें उन्होंने मिट्टी और कुछ रिसाइकल वाले कुछ मैटेरियल जो फैंक दे जाते हैं, बोटल्स हो गए, और मिट्टी के कुछ ब्रिक्स इंचे बना करके, बंबू को हेक शेत्र भुकंप की द्रिष्टी से बेहत समवेधन शील है, और इन शेत्रों के लोग इसी प्रकार के मिट्टी और बास के घरों का निर्मान करते हैं, मिट्टी और घास के बने घर बेहत हलके और मजबूत होते हैं जोन में उत्राखंड राज्य है, तो कुछ जिले पांचवे जोन में है, कुछ जिले जोन में है, फोर्थ कटेकरी की जोन में, जो हाई सेंसेटिव हैं, तो ये इतने समेधन सिल होने के कारण, भुकंपी द्रष्टी कॉन से यहाँ पर जो इस्ट्रक्चर, जो भवन का नि सिमेंट और कंक्रीट के घर बना रहे हैं, जिससे पहालों की पहचान, मिट्टी के इन घरों को लोग अपना नहीं रहे, लेकिन इसी आदुनिक दौर में कुछ युवा ऐसे भी हैं, जो अपनी संस्कृती को बचाने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसा ही काम शगुन सिंग कर रह नहीं है, ब्यूर रिपोर्ट एटीवी भारत